पुटली से बड़ी कबर का रुख करते हैं, सड़क किनारे नाले में अग्यात व्यक्ती का शौब मिलने से इलाके में संसनी फैल रही है, सूचना पर मौके पर पहुंची, पुलिस ने शौब को वीडियेम अस्पताल की मोचरी में रखवाया है, और फिलाल पुलिस इस पू शौब मिलने से संसनी फैल गई, लोगों में हर्कम मच गया और तुरंत इस मामले में पुलिस को सूचना दी गई, फिलाल पुलिस शौब की शिनक्तवी की प्रयास में चुटी है, और शौब को वीडियेम अस्पताल की मोचरी में रखवा दिया गया है, तो कोटकुतली से यह बड़ी खबर, जहां सड़क किनारे अग्यात शौब मिला है, फिलाल शौब की बारे में कोई पुक्ता जानकारी नहीं मिल पाई है, पुलिस लगातार यह प्रयास कर रही कि आके यह शौब किसका है, और यहां पर कैसे आया, और संदिक शौब के बारे में लगातार आ ज़र आ रहा है, चले इस कबर पर और अधिक जानकारी के लिए हमारे सही होगी महेश जांगीर हमारे साथ जुट चुके है, महेश क्या कुछ जानकारी है, इस पूरी घटना को लेकर फिलाल पुलिस की तफ्तीश कहां तक पहुँची है, जी बिलकुल बताना चाहूँगा पूर्पूतली की घटना है, पुलिस मौके पहुची दिया है, शुट को लेकर बीडियम अस्पताल की मोतरी में रखवा दिया गया है, अभी फरीजिनों की तलाव जारी है, हाला कि अविचा के फरीजिनों के बारे में कुछ से जानकारी भी लग पाईए, देखने में ये मजदूर्स की तरह में लग रहा है, जी, शुक्रिया मैश इस तमाम जानकारी के लिए तो आपको बता दे कि शव मिलने से इलाके में संसनी का माहूल है, और जब इस घटना की सूचना पुलिस को दी गई तो पुलिस मौके पर पहुची ए, फिलाल शव को वीडियम अस्प